तो दोस्तों इससे पहले जैसे कि आप लोगों ने Vivo flying drone camera phone के बारे में सुना होगा और मैं आप लोगों को भी बताया था, जैसे कि आप लोग जानते हैं। लेकिन क्या आप ये जानते हैं वीवो का वो फ़ोन अब तक लॉन्च क्यों नहीं हुआ है? अगर आप नहीं जानते हैं तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बता दूंगा। और अब इस फ़ोन के बारे में अब क्या न्यूज़ आया है और कौन से देश में सबसे पहले लॉन्च होगा, ये सब कुछ मैं आप लोगों को इसी वीडियो में बताऊँगा। दोस्तों टेक्नोलॉजी धीरे धीरे चेंज हो रहा है और इसी के साथ वीवो एक ऐसा स्मार्टफोन का इन्वेंशन किया है जिस फोन की कैमरा ऑटोमेटिक बाहर निकल कर हवा में उड़ सकता है। हवा में उड़ते हुए हाई क्वालिटी में आपको फोटो और वीडियो भी रिकॉर्डिंग कर सकता है। drone साइज में जितना ज़्यादा छोटा है उतना ही दोस्तों बहुत ज़्यादा पावरफुल भी है, क्योंकि दोस्तों इसमें हाई क्वालिटी का एक कैमरा रहेगा, उसी के साथ दो सेंसर रहेगा ताकि drone कहीं पर खो ना जाए और किसी भी चीज़ से टकरा ना जाए। drone जब तक मोबाइल फ़ोन के अंदर रहेगा तब तक ऑटोमेटिकली चार्ज होते रहेगा मोबाइल फ़ोन की चार्ज से, और एक बार फुल चार्ज हो जाने के बाद इसको आप 10 से 15 मिनट तक हवा में उड़ा पाएंगे। तो चलिए और अब बात कर लेते हैं फ़ोन के बारे में। दोस्तों इस फ़ोन की बैक साइड में डुअल रेयर कैमरा देखने को मिलेगा, जिसका मेन प्राइमरी लेंस होने वाला है 108 मेगापिक्सल का, साथ में एक 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस होगा। और इस फोन की बैक कैमरा से दोस्तों 60 एफपीएस पर 4K video भी रिकॉर्डिंग किया जा सकता है। बाकी इस फोन में 6.67 इंच का full HD plus super AMOLED display देखने को मिलेगा, जो कि एच डी आर टेन को सपोर्ट करता है। साथ में 120 हाई रिफ्रेश रेट का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। अब अगर बात करें फ्रंट कैमरे के बारे में तो इसके बारे में दोस्तों कुछ खुलासा हुआ नहीं है। ऐसा हो सकता है जो drone camera है उसी को थोड़ा सा बाहर निकल कर as a front selfie camera use किया जा सकता है। इस फोन में दोस्तों 5000 mAh का बैटरी होगा, तो फोन थोड़ा सा हेवी और मोटा होने वाला है। तो चलिए और अब बात कर लेते हैं इस फोन की परफॉर्मेंस के बारे में। तो दोस्तों इस फोन में क्वालकॉम की तरफ से स्नैपड्रैगन एट जेन टू का चिपसेट देखने को मिलेगा। अभी शायद आप सोच रहे हैं कि भाई ये कौन सा चिपसेट है, इसके बारे में तो कभी नहीं सुना है। तो जी बिल्कुल गाइस, इसके बारे में अभी न्यूज़ आना स्टार्ट हुआ है, आप थोड़ा सा गूगल कर सकते हैं। क्वालकॉम का ये चिपसेट दोस्तों सबसे पहले इसी फोन में देखने को मिलेगा। बाकी इस फोन में 12GB Ram, 256GB का इंटरनल स्टोरेज भी होने वाला है। तो वीवो का इस फोन के बारे में जो भी न्यूज़ आ रहा था मैं आप लोगों को बता दिया है। और अब बात कर लेते हैं क्यों फोन अब तक लॉन्च नहीं हुआ है। तो देखिए अगर इस तरीके का फ़ोन सबके पास रहेगा तो सब लोग drone उड़ाएंगे, तो प्राइवेसी का क्या होगा। तो इसी चक्कर में अभी तक फ़ोन लॉन्च नहीं हुआ है। और सबसे पहले फ़ोन चाइना में लॉन्च हो सकता है और इंडिया में आएगा या फिर नहीं आएगा इसके बारे में भी कोई न्यूज़ आया नहीं है। और अब अगर बात करें इस फ़ोन की प्राइसिंग के बारे में तो बस आप इतना समझ लीजिए कि वीवो का इस फ़ोन का प्राइस बहुत ही ज़्यादा, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा ही होने वाला है। तो अभी तक आप अगर वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। ऐसे दोस्तों टेक अपडेट पाने के लिए आप हमारे साथ रहिए।